नमो नारायण मित्रों, आज हम बात करने वाले हैं मिथुन राशि वालों के 29 जनवरी और 30 जनवरी के राशिफल के बारे में। तो जानने के लिए वीडियो को आप बड़े ही ध्यान से देखें और पूरा देखें।
तो मित्रों, सबसे पहले हम आज के panchang को देखेंगे, यानी कि 29 जनवरी के panchang को देखेंगे। परंतु सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ऑल पे ऑन कर दें। आज तिथि है चतुर्थी, नक्षत्र है पूर्व भाद्रपदा, पक्ष है शुक्ल पक्ष और दिन है बुधवार। आज के दिन सूर्य उदय हो रहा है सात बज के ग्यारह मिनट में और सूर्यास्त है पाँच बज के संतावन मिनट में। चंद्रोदय है नौ बज के अंठावन मिनट ए एम में और चंद्रास्त है नौ पचपन में। आज का दिन काल है दस घंटे छियालीस मिनट बत्तीस सेकंड का। महीना है माघ और आज आपके लिए शुभ समय नहीं है। अशुभ समय है दोपहर के बारह बज के बारह मिनट से बारह छप्पन तक। राहु काल शुरू होता है बारह बज के चौंतीस मिनट से एक बज के पचपन मिनट तक। दिशा शूल है उत्तर दिशा की ओर। तो ये था 29 जनवरी का panchang. अब हम जानते हैं आपके 29 और 30 जनवरी के राशिफल के बारे में।
मिथुन राशि वालों, 29 जनवरी और 30 जनवरी को आप किस्मत के भरोसे न बैठे रहें, अपने मेहनत पर, अपने हाथ के बल पर आप यकीन रखें, क्योंकि जब तक आप कुछ करोगे नहीं तब तक आपका भाग्योदय नहीं होने वाला है। इसलिए तरक्की करने के लिए, आगे बढ़ने के लिए आज के दिन आप कुछ न कुछ करते रहें ताकि आपका दिन बेहतर बीते। वैसे अगर आपका वज़न ज़्यादा है तो आप अपने वज़न पर काबू पाएं और स्वस्थ रहने के लिए एक्सरसाइज आप नियमित तौर पर करें तो आपका स्वास्थ्य भी बेहतर रहेगा और आपको दिक्कतें भी नहीं आएगी। दोस्तों, आप पार्टनरशिप में काम अभी न करें, क्योंकि अगर आप पार्टनरशिप में कहीं पैसे लगाते हो तो वहाँ से आपको फ़ायदा ज़्यादा नहीं होगा। जितनी उम्मीद आप करोगे, आपकी उम्मीद के मुताबिक धन आपको नहीं मिलने वाला है। इसलिए अगर निवेश करना हो तो अकेले करें, पार्टनरशिप में ज़्यादा निवेश न करें, बेहतर रहेगा आपके लिए। आज के दिन आपको किसी भी इंसान को मनाने में दिक्कतों का सामना बहुत करना पड़ेगा। हो सकता है तो आपकी बातों से कुछ लोग आहत हो जाएंगे और अगर उन्हें मनाने का प्रयास करते हो तो वो जल्दी नहीं मानने वाले हैं। उन्हें मनाने में आपको दिक्कतों का सामना थोड़ा बहुत करना पड़ सकता है।
दोस्तों, अगर आपके प्रेम संबंध की बात करें तो 29 जनवरी और 30 जनवरी को अपने प्रेमी या अपने प्रेमिका के साथ आप कहीं घूमने जाएंगे, जहां अपने प्रेम संबंध को एक नई रूप, एक नई दिशा आप देने वाले हैं। दोस्तों, अगर आपके वैवाहिक जीवन की ओर देखें तो अपने जीवन साथी के वजह से आपको यह फील होने वाला है कि स्वर्ग धरती पर है, इतना ज़्यादा बेहतर आज आपका दाम्पत्य जीवन रहने वाला है। अब जान लेते हैं आपके आज के उपाय के बारे में। दोस्तों, उपाय ये है कि आप 29 जनवरी को और 30 जनवरी को खीर का सेवन करें। आपको खीर खाना है तो आपका दिन बेहतर हो जाएगा। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में। धन्यवाद। जय सिया राम।